अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक गैलेट बना रहे हैं, यानी कि एक मीठे में कोई चीज़, फ्रेंच स्पेशल चीज़, जिसके लिए हमें चीज़ें चाहिए अं, तीन अंडे, बटर, शुगर और बादाम का पाउडर। सबसे पहले हम करेंगे अपने बटर को मेल्ट। और डिस्क्रिप्शन में मैंने ऊपर लिखा है कि आपको कितनी क्वांटिटी चाहिए, आप उसके हिसाब से चीज़ें ले लें। बटर को हम थोड़ा सा बाद में मेल्ट करेंगे। बहुत इजी है बनाना, इतना मुश्किल नहीं, और बहुत ही मज़े का बनता है। चलिए हमने बटर ले लिया, अब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। और ये ज़्यादातर ना दिसंबर और जनवरी में ये फ्रेंच खाते हैं कि इसका मतलब है कि जो किंग बनता है वो उसके लिए स्पेशल बनती हैं चीज़ें। ये है पाउडर बादाम का। बादाम जिसमें होगा आपको अंदाज़ा है उसमें तो ताकत आएगी। बादाम का पाउडर अंडे दोनों ताकत वाले होते हैं। और स्टोर से ख़रीदने से अच्छा हम इसको घर पे ख़ुद ही बना लें। चलें, हो गया मेरा बादाम का पाउडर है इसके अंदर। क्योंकि जितनी क्वांटिटी हम हर चीज़ बराबर की लेंगे उसी से हमारी हर चीज़ अच्छी बनेगी। ज़्यादा या कम होने से मीठा, फीका और कच्चा इस तरह हो जाती है चीज़ को। अब हम दो अंडे इसके अंदर डालेंगे और जो तीसरा अंडा है वो हम अपनी पेस्ट्री के ऊपर लास्ट में लगाएंगे। अब हम इनको मिक्स करेंगे, स्लोली स्लोली इसको मिक्स करेंगे, क्योंकि बटर और ये थोड़ी चीज़ें ना थिक हो जाती हैं, ज़रा मिक्स करना मुश्किल लगता है। क्योंकि हमें चाहिए इसका मोटा टेक्सचर, बहुत मोटी मोटी, यानी कि जो पात के ऊपर लगेगा और बिल्कुल हलवे का जायका आता है मुझे तो।
जब मैं स्टोर से लेके खाती थी, मुझे अक्सर लगता था जैसे सूजी और बादाम मिक्स हैं और इसलिए मुझे ये बहुत ही अच्छा लगता था। अब मैंने घर बनाना शुरू कर दिया तो मैंने सोचा रेसिपी आपके साथ भी शेयर करूँ। बाज़ार से इतना महंगा ख़रीदने से अच्छा हम घर पे बनाएं। अब इसकी मुझे सिर्फ ज़र्दी चाहिए। अब ये जो फ्रेंच में कहते हैं पात है, पेस्ट्री, जो पफ पेस्ट्री होती है, मैं रेडीमेड इसलिए लेती हूँ कि वो ज़रा जल्दी काम हो जाता है। अब मैं इसको ट्रे के ऊपर रख लूँगी। इसके कॉर्नर इसलिए बिठाए जा रहे हैं ताकि जो हमारा ये हलवा है पूरा कोने तक चला जाए। सीधी ट्रे में भी बना सकते हैं और इसमें भी, या आपके ऊपर आप जैसे मर्ज़ी बने। अब हम इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए कितना थिक है ये, और ये आराम से सारा स्प्रेड हो जाएगा। बहुत लिक्विडी भी नहीं होना चाहिए क्योंकि बादाम का पाउडर कम होगा, बटर ज़्यादा होगा और अंडे उसकी वजह से ज़्यादा लिक्विडी हो जाएगा, वरना ये ठीक है। और कच्चे अंडे हैं, ज़ाहिर है हीट मिलेगी तो अंडा पक जाएगा। आपको पता है अंडा तो बहुत जल्दी कुक होता है। और ये आपके सब बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा। स्पेशली ये फ्रेंच बच्चों के लिए तो स्पेशल चीज़ है। और देखें ये स्टोर में हमें आठ से दस यूरो का मिलता है और छोटा सा होता है। और ये सिर्फ दिसंबर के एंड और जनवरी के स्टार्ट में दो वीक्स के लिए मिलता है। और आप घर में सारा साल जब मर्ज़ी बना सकते हैं और सस्ता। ये होता है कि इसको बीच में डाल दिया जाता है बच्चों को छुपा के देने के लिए, और काट के आप सबको दें, किसी को नहीं मालूम किधर है, और जब वो जिसका निकलेगा वो बनेगा किंग। अब हमारे पास तो ये पुराना जो हमने खाया था उसमें से निकला था। अगर आपके पास ऐसी कोई चीज़ नहीं है तो आप कोई बीन डाल सकती हैं, जो जैसे किडनी बीन होती है, लाल राजमा डाल दें, कोई ऐसी चीज़ डाल दें जिससे बच्चे खुश हों, ताकि बच्चों को भी शौक़ होगा इसमें से कुछ निकलेगा हमारे खाने के बाद। अब हम दूसरी जो पेस्ट्री है उसको भी उसके ऊपर जोड़ रहे हैं अच्छी तरह, ताकि इसकी जो एयर ना बाहर निकले और ये मोटा ना हो जाए।
क्योंकि डबल रोटी बन जाएगी। ब्रेड वाली डबल रोटी नहीं, इस तरह डबल। देखें अच्छी तरह हमने इसको बिठा दिया रोटी को, जो इसकी पेस्ट्री है पफ पेस्ट्री को। चलें, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अब अभी तो ये कुक भी नहीं हुआ और कितना अच्छा लग रहा है देखने में। अब हम इसके ऊपर जर्दी को लगा देंगे। जर्दी से इसके ऊपर शाइन भी आएगी और देखने में भी अच्छा लगता है। और जब अगर हम इसके ऊपर कोई डिज़ाइन या कुछ करते हैं तो वो भी एक प्रोमिनेंट होता है कि हमने उसके ऊपर क्या बनाया है। चलें, अब इसके ऊपर हमने सारी जर्दी लगा दी। इसके कॉर्नर में हर जगह पे हम लगा देंगे। अगर आपके पास दो पेस्ट्री ना हो तो आप हाफ भी इसको बना सकते हैं, इसको फोल्ड करके। अब हम इसके ऊपर डिज़ाइन बना लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं गहरे कट लगाने, मोटे मोटे लगाने, ताकि फिर वो अलग ना हो जाए बात जो पेस्ट्री है ऊपर से। पतले पतले लगाने ताकि सिर्फ वो जब कुक हो जाए तो शेप पता चले कि हमने डिज़ाइन क्या बनाया था। और जितनी देर हम ये बना रहे हैं आपने अवन को पहले से गर्म करके रखना है। पंक्चर करने का ये फ़ायदा है कि इसके अंदर एयर नहीं भरेगी, यानी कि रोटी की तरह ये मोटा नहीं होगा, क्योंकि इसको सब चीज़ों को आपस में चिपकना चाहिए। ये देखिए कितना माशाल्लाह खूबसूरत पक के तैयार हो गया है। चलें अब मैं इसको चाय के साथ खाती हूँ। अपना ख्याल रखिएगा।